हेलो दोस्तों, आज का ये टॉपिक ना हमारी उन फीमेल्स के बारे में है जो मैरिड है, जिनकी शादीशुदा ज़िंदगी में कुछ हो रही है प्रॉब्लम। अगर आपके हस्बैंड आपको रिस्पेक्ट नहीं देते तो आप क्या करें? वो आपको इग्नोर करते हैं और हमेशा दूसरों से कंपेयर करते हैं कि she is better than you. अगर वो कुछ ऐसी तरीके की बात करते हैं तो आप अपनी वैल्यू कैसे बढ़ाएं या फिर किस तरीके से उनसे रिस्पेक्ट और अटेंशन गेन करें। अटेंशन हर किसी को ज़रूरी होता है, स्पेशली उनसे जिनसे आप बहुत प्यार करते हो। अटेंशन कहने का मतलब होता है कि आप चाहते हो कि वो आपके बारे में सोचे, दिन भर नहीं लेकिन जब भी सोचे वो आपके ही बारे में सोचे। आप पे ध्यान दे कि आप खूबसूरत लग रही हैं, आपका आपके काम को अप्रिसिएट करे और आपकी क्वालिटी को वो हमेशा आपके पास रखे कि आप कितनी क्वालिटी, आप में ये सारी क्वालिटी है जो सबसे अलग है। अगर वो आपके साथ ऐसा कुछ बिहेव नहीं करते तो फिर आप कैसे करो? कहते हैं कि रिश्तों में ना चालबाजी नहीं करनी चाहिए, आपको गेम नहीं खेलना चाहिए। पर मैं कहती हूँ कि अगर आप अलर्ट नहीं रहो या फिर थोड़ी सा थोड़ा सा अपना दिमाग ना लगाओ ना तो रिलेशनशिप भी चल नहीं पाता। आपका रिलेशनशिप का जो ग्राफ है जो ऐसे नहीं जाएगा, हमेशा ऐसे ही रहेगा। तो थोड़ी सी दिमाग हर एक स्त्री को यानी हर एक औरत को लगाना होता है, वरना आपका रिलेशनशिप सही से नहीं चल पाएगा। आपकी कुछ गलतियों के कारण वो आपको अटेंशन नहीं देते। नंबर वन, ज़रूरत से ज़्यादा उन्हें समय देना, सिर्फ उन्हीं को पति परमेश्वर मानना। लड़कियां जो होती हैं ना वो सिर्फ अपने हस्बैंड पे ही सारी चीज़ों को, अपने समय को और सारी चीज़ों को लुटा देती हैं। ऐसा बिल्कुल ना करें, आपकी पर्सनल भी कुछ लाइफ है। आप एक चीज़ हमेशा ध्यान देती होंगी, शादी से पहले आप खुद पे ज़्यादा समय देती थी और उन पे ना के बराबर, तो आपकी रिस्पेक्ट ज़्यादा होती थी। अब आप ज़्यादा से ज़्यादा समय उन्हें ही दे रहे हो तो वो आपको फालतू ही ना समझेंगे। अपने आप पे ध्यान दीजिए, अपने आप पे ध्यान दीजिए, अपने आप को समय दीजिए। अगर आपका करियर सेट नहीं है तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपने करियर को सेट कीजिए। छोटी बड़ी ज़रूरतों के लिए उनसे हाथ फैलाना बंद कीजिए, क्योंकि जब आप अपनी छोटी बड़ी चीज़ों को खुद से पूरा करने लगते हैं तो सामने वाला इंसान भी आपकी रिस्पेक्ट करने लगता है। ये एक साइकोलॉजी ट्रिक है और ये बिल्कुल ही सच है। आफ्टर मैरिज आप अपनी फ्रेंड से मिलना बंद कर देते हो, ऐसा क्यों करते हो? लोगों को जानो, बाहर जाओ, कुछ चीज़ें सीखो, कुछ नई चीज़ें सीखो। अगर आपके बच्चे हैं ना तो उन पे थोड़ा सा ज़्यादा टाइम दे के और उसके साथ साथ ही अपने पे भी थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करो। खुद को वार्म अप कीजिए, खुद के लिए थोड़ा सा समय निकालिए, उनको उतना ही समय दीजिए जितना वो आपको दे रहे हैं। उसके बाद देखिएगा कि उन्हें ये चिढ़ होगी कि आप पहले की तरह उन्हें समय क्यों नहीं दे रहे। फिर उनका अटेंशन आपके तरफ जाएगा, क्योंकि वो ये सोचने लगेंगे कि अगर मैं इसे समय नहीं दूँ तो ये भी मुझे समय नहीं देगी। खुद को एक ही तरीके से ड्रेसअप करना बंद कीजिए, क्योंकि अगर आप ड्रेसअप सही से नहीं करते या फिर अपने लुक को टाइम टू टाइम चेंज नहीं करते तो आप पे न्यूनेस नहीं दिखता। अगर आप खुद खुश नहीं होगे तो सामने वाला आपको देख के खुश कैसे होगा। सोशली एक्टिव रहिए, क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना है, आपको हर तरीके की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो सब आपको सोचेंगे कि इन्हें कुछ जानकारी नहीं है, यानी स्पेशली आपके हस्बैंड।
दोस्तों, बहुत सारी छोटी बड़ी चीज़ें हैं जो आपको जाननी चाहिए जिससे आप अपना कॉन्फिडेंस और अटेंशन फिर से पा सकते हो और अपने रिलेशनशिप को अच्छे से ग्रो कर सकते हो। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर इस वीडियो में आपको कोई भी चीज़ें अच्छी लगी तो आप लाइक ज़रूर करना और कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करना कि क्या आपके साथ भी ऐसे ही सिचुएशंस है। जब तक आप सिचुएशन को सामने नहीं रखोगे, उसे फेस नहीं करोगे, उसके बारे में बात नहीं करोगे ना, तब तक वो सिचुएशन बदलने वाली है ही नहीं। इसी मोटिवेशंस के साथ और इसी बातों के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इस वीडियो के लिए आप ज़रूर लाइक करना और जी हाँ, थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। लव यू दोस्तों।